मेरा सवाल है कि यहाँ बैठे हम सभी स्टूडेंट देश में सबसे ऊँचे स्तर की शिक्षा पा रहे लोगों में से हैं।
We students sitting over here are one of the top percentile in the country in terms of education.
फिर भी हम हमेशा चिंता में रहते हैं कि हमें कौन सी नौकरी मिलेगी।
Yet all of us are worried about what job we will get. We just want the best campus placement over here.
हम सबसे अच्छा कैंपस प्लेसमेंट चाहते हैं। अगर हम जोखिम उठाने के लिए तैयार ही नहीं हैं, हम जोखिम से बचते हैं, तो देश में नौकरियाँ कहाँ से आएँगी?
If that is the scenario, even all of us and we are not willing to take risk and have become risk averse, from where will the jobs come for the country when we are not thinking about starting our own venture, start our startup, our own firms?
जब हम अपने खुद के व्यापार, स्टार्टअप या फिर कंपनी शुरू करने के बारे में नहीं सोच रहे हैं तो।
अब देखिए, भारत एक विकासशील देश है, है कि नहीं?
See, India is a developing What a developing is,
विकासशील देश का मतलब है कि अभी बहुत कुछ किया जाना बाकी है, बहुत सारी चीजें की जानी हैं।
so much is still many, many things
इस देश में किसी को बेरोजगारी के बारे में बात नहीं करनी चाहिए,
In this nobody should ask me, because
क्योंकि यहाँ करने के लिए बहुत कुछ है। अब समस्या यह है कि आप सिर्फ कुछ खास तरह की नौकरी चाहते हैं जहाँ आपको सबसे ज्यादा तनख्वाह मिले, जरूरी काम किए बिना।
now the problem is you want only that kind of job where you get the maximum pay without doing needed work.
हाँ, वरना यह एक विकासशील देश है।
There are million things yet to be done.
इस देश में लाखों चीजें की जानी बाकी हैं। यह विकसित देश नहीं है, मैं क्या करूँ, सब कुछ हो चुका है।
This is not a developed country, what shall I do, everything is done.
नहीं, बहुत सारी चीजें की जानी बाकी हैं।
No, there are too many things yet to be done. So, if you have a working brain and a seeing eye, if you look around, there are thousand things to be done right around you, isn't it?
तो अगर आपका दिमाग और आँखें काम कर रहे हैं तो आपके आसपास ही करने के लिए हजारों चीजें हैं, है ना?
So, I
तो मुझे नहीं लगता कि आपको कैंपस प्लेसमेंट के बारे में सोचना चाहिए।
campus placement.
प्लेसमेंट शब्द से ऐसा लगता है मानो आप किसी धर्मशाला में हैं।
Placement sounds like this should not be the attitude of the youth.
युवाओं का यह नजरिया नहीं होना चाहिए। अगर आप जोखिम लेंगे तो क्या गंवा देंगे?
What are you Your friend
आपका दोस्त मैकेंजी में जा सकता है, क्या ऐसा है? ये जीवन को देखने का तरीका नहीं है।
If you look at life,
अगर आप इस तरह जीवन को देखेंगे तो आप पछताएँगे।
I'm not making a comment about any particular company, I'm saying because everybody, you especially in Harvard Business School, if you talk to anybody, say, I'm…
मैं किसी खास कंपनी पर टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि खासकर हार्वर्ड बिज़नेस स्कूल में अगर आप किसी से बात करें, वो कहेंगे मैं मैकेंजी में प्लेसमेंट चाहता हूँ।
I'm looking for a placement in McKinsey.
आप में से कितने लोग मैकेंजी में जाएँगे?
I said, go ahead, how many of you will go to McKinsey?
हुँ? दुनिया में इतना कुछ किया जाना बाकी है। अगर आपके पास कुछ करने के लिए दिमाग और हिम्मत है तो दुनिया में बहुत कुछ किया जाना बाकी है, है ना?
You have brains and the guts to do something. There is so much to be done in this world, isn't it?
खास तौर पर भारत में। तो मैं इस संस्थान के छात्रों में
So, I would like to see from this institution that
थोड़ा और साहस देखना चाहूँगा। कुछ नहीं होगा।
nothing will happen.
अगर मैंने ये नहीं किया तो मैं सड़क पे आ जाऊँगा, मैं भिखारी बन जाऊँगा।
I will fall on the street, I will become a
नहीं, आपके साथ ऐसा नहीं होगा।
That will not happen.
आपको यह विश्वास है या नहीं?
Are you sure about that or no?
आपके साथ ऐसा नहीं होगा।
That will not happen to you.
लेकिन अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको लगता है कि दुनिया आपको रोक सकती है?
Uh, but if you're enterprising, can you think the world can stop you?
नहीं, दुनिया आपके रास्ते में रोड़े अटकाएगी।
The world will in your way.
आप उन्हें बाधाओं की तरह देख सकते हैं या संभावनाओं की तरह देख सकते हैं। जहां भी समस्या होती है वहां एक संभावना होती है, है कि नहीं? हेलो? जहां भी समस्या होती है वहां एक संभावना होती है। तब जब आप ये देखना शुरू करें कि इसका समाधान क्या है।
If you just see the problem
अगर आप समस्या से परे नहीं सोच पाते कि समस्या एक बड़ी संभावना है, क्योंकि अगर आपने उसे सुलझा लिया तो हो गया। हमारे देश में ढेर सारी समस्याएं हैं, कृपया देखें कि उन्हें कैसे हल करें। आपको इसी में खुद को लगाना चाहिए।